नमस्कार दोस्तो तेज डिजिटेल एजुकेशन मात मरू स्वागत छे युवा अजम्पाना कारणों नी आपणे वाद करी रिया छी आप रक्रण मा लास्ट विडियो अने एमा आपणे वाद करवानों छे सेक्षनिक कारण के युवा अजम्पा माते सिक्षन केटले अंसे जवाबदार तो केब युवान येले परिवर्थनना वहक परिवर्थनना चाहक अने परिवर्थनना आ वहको सिक्षन व्यवस्थामा पन धर मोड थे परिवर्थनी छेज परिक्षा पद्धती मां कोई मोटो बदलाव आउतो नथी येने कारणे युवानो चे यतास ताई चे युवानो जे सिक्षन मेडवे चे सिक्षन येने क्याई उपयोगमा आउवानो गोखन पटी उग्नान चे आजनी पेडितो 3G, 4G, 5G अने सेलफोन द्वारा दुन्याने मुठी मां करी लेती वोई त्यारे चोक, डस्टर, पेन, पेंसिल द्वारा पातु शिक्षन येना गलायेटू उतरतुन थी येनी अंदर असंतोस नी लागनी उपिधाई चे समाजना विकास नो आधार सिक्षन उपर रहलो चे सिक्षन क्रांतिकारी होँ जे, सिक्षन परिवर्तन सिल होँ जे, सिक्षन आधुनिक होँ जे वर्तमान समयनी अंदर जे प्रकारनी आवडत कुषडता तालिम पामेला युवानो नी जरूर छे यवा युवानों सर्षन करे ये प्रकारनो शिक्षन हो जोई पन दुख साथे के ओ पड़े के आउप सिक्षन आपना देश मान थी सिक्षण ना विकास साथे सिक्षित युवानोंने एमनी सेक्षणिक कक्षा प्रमाने रोजगारी मली लेवी जोईए तोज साचा आर्थमा विकास थयोगनाई पन वर्तमान समयनी अंदर स्थितीक जुदीच वर्तमान सम्हेनदर-काउसलय ब्राइज सीक्षण मढवू जана है विद्यार्थिन दर आवुझत कुषड तो निर्मान क्रे ये प्रकानू सीक्षण मढवू जाए बर आपड़े तो एज जुनू पुरानू गोखनिव सीक्षण मलै वर्तमान समय मां शिक्षण क्षेत्रे माहीती नो विस्फट थयोचे माहीती ना ढगला खड़कायाच शिक्षित युवानों नी सेंख्यामा दीन प्रती दीन उत्रोत्तर वधारो ततो जाईचे दर वसे लाखो ग्रेजुएट युवानो बार पड़ेच बीसी बीकोम एमेस अन्दर अजम पानी स्थीतिनू निर्मान थाई चे शिक्षण ना वधारानी साथे रोजगारी नी तको kalian पनवधारो थहेँ हो मात्र्ट डिगरी धारी युवानों ने रोजगारी मळती नाथी रोजगारी नितको न अभा थाग करो थे शिक्षित बे रोजगारोनी प्रिवर्थन पाम्ति समाज वेवस्ताने सिक्षण ना विवेद अभ्यास कर्मा माती विशेत अथा प्रवानी पसंगी कर्वामा योग्य मार्क दर्शन मलतू नती अने एने कारणे युवानों चे बेचेनी अतासा व्यग्रता निरासा नो अनुभाव करेचे मातापिता युवानों नी बदी जरुर्यातो पूरी करीश्वक्ता नती गणा किस्षावोतो समाजमा यवा जोवामाले चे कि युवानों चे गेर वर्तन तरफ खंटाई जाये चे आगणवदी जाये चे नो करवाना कामो एक करी भेश्ता वोई चे तो शिक्षण व्यवस्ता युवानों जीवन मां बे प्रकार्ना कारिय करती वोई चे एक तो युवानोंए शिक्षण आपू जेती ये जिवन निर्वा करी शके औने बिजु येनु सामाजी की करण करू कि जेती एस समाज निंदर आगणवधी सके। तो मात्र ओच सिक्षन मेर वो के मात्र डिग्री मेर विलेवी, मास्टर डिग्री मेर विलेवी येना थी रोजगारी मलई जती न थी। इवानों ने ए प्रकानुण सिक्षण मलुआ जए कि जे अनि ईंदर श्कील नुनिर्माल करे। उच सिक्षण मेडबी थो शारी स्थिती माते इवानों ए प्रहत्ना करों जई। त्यारे शिक्षननी तुल्व नामा निम्न दर्जानी नोकरी मले के नोकरी नी तकज नमले जे एनी महत्वा कांकशा माटे आज कारूप साबित्धती वोईचे यह प्रकानू सिक्षन चेना करता निची कक्सानी पोस्ट मले त्यारे युवानो चनी निरास्ती जाईचे एले युवानोने दर असंतोस, आक्रोस औने अतासानो उदभाव थाईचे। सिक्षन संस्था युवानोमा सामाजिक मुल्य, लोक्षाही मुल्य, औने राष्टी एकताना मुल्यनों सिंचन थाई एवु वातवरनापी आदर्श युवानोनो घर्तर करवामा उनी उतरेचे। त्यारे आ बन्य प्रकानी परिश्थिती युवानोमा अजम्पो उबो करेचे। त्रीजु कारणचे जेविक अने मनोवेग्नानी कारण। बालक जारे किस्वरा वस्तामा थी युवा वस्तामा प्रवेश करेचे। त्यारे येना सरी नियंदर अंतस्त्रावों बदलाईचे। जेनी सिधी असर येना मनु पर पड़ेचे। आ वस्तामा तेवो एक घणों बदू जानवानी अने समझवानी जिग्नासा वरुती होईचे। नव नव सिखी लेव। जानी लेव। येनी एक दगस वरुतीनु निर्मान थाईचे। पन कुटो मने समाज तरपती आ समय योग्या मार्कदर्षन मलतु नथी। योग्या सला सुचन मलतु नथी। आ वस्तामा एनामा 30 लागणी जवाबदारीनो अभाव पूरण समझण सक्तिनो अभाव होईचे। नथी ये बधी वातो पुरेपुरी समझी सक्ता। आ परिश्थितिनी अंदर जो एने योग्या मार्कदर्षन मले। तो ये समझ पूर्वक योग्या वर्तन करता थे जाईचे। आ उमरमा एनामा स्वतंत्रतानी भावना प्रबल होईचे। ये शत्तानो विरोध करवानू वलण चे धरावता होईचे। आ समय युवान बाहिया जिवन मा आनेक व्यक्तिके संस्ता के माध्यमोना संपर्क मा आवेचे। ये बाहिया परिबलोनी असर्थी तेनामा अव नवा विचारोध भावेचे। कैंक करी छुटवू छे, कैंक आगल वध होचे। पण योग्यमार्क दर्शनना अभावे ते आगल वधी सकता नथी। अने एनेकारणे येना मननी अंदर द्विधानी लागनी उत्पन थाईचे। शू करवू, शू न करवू, नकी करी सकता नथी। पण येनेकारणे युवा अजम्पानी स्थितीनु निर्मान थाईचे। आवा विचारोनी आर माला, तेमनी वार्तनीक अभिव्यक्तिने असर करती होई, येवुपन बनेचे। आम परिपक्वतानी उमर मा अव नवा विचारो, तेना मा अस्मन्जस निस्थितीनु निर्मान करेज। जे असंतोसने जनमा आपेज। युवानो मोटे भागे एवी मान्यता धरावता वोई छे के ज्या सुधी येनी मागणी माटे प्रबल रजुवात करवा मानी आवे त्या सुधियनों स्विकार्तो सेनी। अने लोक्षाहि मातो स्वतंत्रता आंगी खोटा अर्थ गटनने कारणे ए योग्य वर्तन द्वारा वोतानी लागणियों व्यक्त करता जोवा मले छे। एटले युवानो अयोग्य वर्तन करवातरप आगरवदी जाई छे। तो आब दा युवा अजम्पाना कारणों छे। सतत मस्तिमारेता अने अम्मेशा कोईनी रोक्टोक विना स्वतंत्रतानी इच्छा धरावता युवानों मन्छेनी चंचल वोई छे। आब युवानों केता होईजेग अमारी चिंता करी अमने डरपोक बनावसो नहीं। अमे भूल करीशू पणे माथी सिखी नेज जवाबदार बनीशू। माटे युवानों साथे वाच्चीत करवी जोई, येनों गमों अन गमों जानवो जोई, मैसूस करवो जोई, येने खबो आपो जोई, येने टेको आपो जोई, येने समझन सक्ति आपी जोई, येना प्रश्णों समझी, येने मार्ग दर्शन आपो जोई। आम दोरण वीरुद वर्तन माटे गणा मदा परिबलो जवाबदार छे समाजनो सुग्रथन अन सातत्य जड़वायरी ये माटे समाजना प्रत्यक सब्भियो प्रस्थाभी दोरण अने मुल्यों ने आत्मसात करी एनी वर्तन डबने समाज मान्य वर्तन डिति माँ परिवर्तित करे ये जरूरी ज़ तो अहीं आपड़े आपर अक्रा नमबर नव पूरू करिये छे सेल लाइक सब्सक्राइब कर जो नमस्कार